आज हम कक्षा दूसरी यानी कि सेकंड क्लास का भाषा माधुरी का पाठ नंबर एक करेंगे। यह एक कविता है जिसका नाम है सीखो। सूरज की किरणों से सीखो, तुम सदा समय पर उठना। सूरज की किरणों से आपको क्या सीखना है कि आपको हमेशा समय पे उठना है। देखिए, सूरज हमेशा सुबह समय पे उठ निकलता है और समय पे सवेरा होता है, इसीलिए हमें भी समय पे उठना चाहिए। चलिए आगे पढ़ते हैं। चींटी से अब तुम सीखो, मेहनत से आगे बढ़ना। चींटी से हमें क्या सीखना चाहिए कि हमें हमेशा मेहनत करनी है। आपने चींटी को देखा है ना, वह कितनी मेहनत करती है, कितना वज़न उठा के एक जगह से दूसरी जगह लेके जाती है। इसी तरह हमें भी पूरा जीवन मेहनत करनी है और आगे बढ़ना है। चलिए आगे पढ़ते हैं। इधर उधर मत फेंको कूड़ा, कूड़ेदान में ही डालो कूड़ा। हमें इधर उधर कूड़ा नहीं फेंकना चाहिए, उससे जगह गंदी हो जाती है और उससे हमें कई प्रकार की बीमारियां भी लग जाती हैं। इसीलिए हमेशा कूड़े को कूड़ेदान में ही डालना चाहिए। चलिए आगे पढ़ते हैं। सदा समय पर पाठ पढ़ो, दीन दुखी की मदद करो। हमें हमेशा समय पे पढ़ाई करनी चाहिए। जब भी आपके मम्मी पापा आपको बोलें आपको होमवर्क ख़त्म करना चाहिए। और दीन दुखी, देखिए ये ये एक पिक्चर बनी हुई है। दीन दुखी यानी जो दुखी लोग होते हैं, गरीब लोग होते हैं, हमें उनकी हमेशा मदद करनी चाहिए। यह बहुत अच्छी बात होती है। चलिए आगे पढ़ते हैं। कभी किसी से ना करो लड़ाई, मिलजुल कर रहने में ही भलाई। हमें कभी किसी से लड़ाई नहीं करनी चाहिए, हमेशा मिलजुल के रहना चाहिए। इसी में सबकी भलाई है। झगड़ा करने से तो किसी को कुछ नहीं मिलता है ना। चलिए आगे पढ़ते हैं। अपने बड़ों को शीश झुकाओ, कोयल जैसे मीठे बोल सुनाओ। हमें अपने बड़ों को हमेशा प्रणाम करना चाहिए, उनकी बात का आदर करना चाहिए। वो हमारे बड़े हमें जो भी कुछ कहते हैं वो हमारी भलाई के लिए कहते हैं। और हम जब भी बोलें तो कोयल जैसा मीठा बोलें। कोयल आपने देखा है ना कितना मीठा कूकती है, वैसे ही हमें भी हमेशा मीठी मीठी बात करनी चाहिए। किसी से कड़वी बात नहीं करनी चाहिए। किसी से भी हमें हमेशा सबसे प्रेम से प्यार से बात करनी चाहिए। आपको कविता कैसी लगी मुझे comment में ज़रूर बताना और हमारे चैनल को लाइक और subscribe ज़रूर कर लेना। Thank you.